नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। हमने आपको एक रिपोर्ट दिखाई थी कि कैसे 10 जिला कलेक्टरों ने एक साथ ED के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। मामला मद्रास हाइकोर्ट भी पहुंचा और आज इस मामले में सुनवाई हुई, फैसला भी हुआ और इस फैसले ने ED के चेहरे को एक बार फिर से बेनकाब कर दिया है। हाइकोर्ट से ऐसी टिप्पणी आई है और मामला तो आप जानते हैं कि कैसे तमाम जिला कलेक्टरों को समन भेजा था ED ने कि आपको मेरे सामने हाजिर होना पड़ेगा और इन लोगों ने कहा था कि आप हमें चुनौती नहीं दे सकते, राज्य सरकारों की शक्तियों का हनन आप नहीं कर सकते और इसी वजह से बहस का मुद्दा हाइकोर्ट भी पहुंचा था। और अब हाइकोर्ट ने न सिर्फ ED का समन रद्द किया है बल्कि ED अफसरों की जमकर क्लास भी लगाई है और मामले की सुनवाई और आगे चल सकती है, लेकिन अभी इस समन पर रोक लगा दी गई है और यहां डीएम साहबों की जीत बताई जा रही है। आपको बता दें कि इस सुनवाई के दौरान अदालत ने यहां तक कह दिया केंद्र सरकार को कि आप अगर मनमाने तरीके से राज्य सरकार की शक्तियों का हनन करना जारी रखेंगे तो राज्य सरकार के पास पूरा हक है कि आपके खिलाफ मोर्चा खोलें और सीधे अदालत पहुंचे। कोर्ट रूम में क्या कुछ हुआ है वही हम आपको आज बताने वाले हैं। क्योंकि हमने आपको पहली रिपोर्ट दिखाई थी तो इसका फॉलोअप तो बनता ही है। तो जरा देखिए अपने स्क्रीन पर बार एंड बेंच की रिपोर्ट है, यहां सारी बातें बताई गई हैं। हेडलाइन में बार एंड बेंच ने लिखा है, मद्रास उच्च न्यायालय ने रेत खनन मामले में जिला कलेक्टरों को ED के समन पर रोक लगा दी। ED ने मछली पकड़ने के अभियान पर कहा है। यह मछली पकड़ने का अभियान समझते हैं आप, फिशिंग एक्सपेडिशन, ये क्या है? दरअसल यह एक ऐसा मामला होता है जिसमें आपके पास कुछ भी नहीं है, फिर भी आपको लगता है कि हम इन सबको अगर नोटिस भेज दें, इन सब पर केस कर दें, फिर बाद में अपराध ढूंढ लेंगे। ऐसे स्थिति हाइकोर्ट ने कहा, पहले जो प्रथम दृष्टया की बात होती है उसके मुताबिक तो यही कुछ हो रहा है। ED तो मनमानेपन पर उतर आई है ना, अपराध का पता नहीं है, अपराध ढूंढ भी रही है, ये मछली पकड़ने का अभियान क्यों शुरू हो गया है? और यही पूरा मामला कोर्ट रूम में चर्चा का विषय बन गया है। आइए रिपोर्ट में देखते हैं क्या कहा गया है। मद्रास उच्च न्यायालय ने मंगलवार को तमिलनाडु में जिला कलेक्टरों को प्रवर्तन निदेशालय ED द्वारा जारी किए गए समन की कार्रवाई पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी है। यह टिप्पणी करते हुए कि यह कदम केंद्रीय एजेंसी द्वारा मछली पकड़ने के अभियान का हिस्सा प्रतीत होता है।
ये लोग सिर्फ मछली पकड़ने का खेल करते हैं क्योंकि इनके पास कुछ होता नहीं है। मन में बहम बैठ गया है कि इस सरकार को परेशान करना है तो इसके लिए पहले कलेक्टरों को फांस लो, फिर हम नेता नगरी तक तो पहुंच ही जाएंगे। यह सिलसिला सा चल पड़ा है हर राज्यों में, जहां जहां चुनाव होता है वहां खेल तो आपने देखा ही है, और अब यहां भी खेल करने की कोशिश, लेकिन तमिलनाडु तो इसके लिए तैयार बैठा था। स्टालिन साहब के अफसरों ने दिन में ही तारे ED को दिखा दिए हैं। देखिए जरा आगे क्या हुआ है। न्यायालय ने तमिलनाडु सरकार की एक याचिका पर रोक का आदेश पारित किया, जिसने अवैध रेत खनन के एक कथित मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जारी ईडी समन को चुनौती देते हुए अदालत का रुख किया था। और ये जब मामला हाइकोर्ट पहुंचा था तो उम्मीद तो निश्चित तौर पर जताई जा रही थी कि जो तर्क दिया जा रहा है कलेक्टरों के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा, वो काफी दमदार है और ईडी की मनमानी पर लगाम लगाने का सबसे बड़ा मुद्दा बन भी सकता है, और हुआ भी वही। जरा देखिए आगे अपने स्क्रीन पर। न्यायमूर्ति एस एस सुंदर और न्यायमूर्ति सुंदर मोहन की पीठ ने आज कहा कि प्रथम दृष्टया ईडी के पास राज्य के किसी भी जिला कलेक्टर को समन जारी करने का कोई अधिकार क्षेत्र नहीं है। यह कान खोलकर ईडी सुन ले कि आप बिना मतलब के किसी भी जिला के अधिकारी को परेशान नहीं कर सकते। यह राज्य सरकार के मामले में हस्तक्षेप करने जैसा मामला हो जाएगा। जबकि ईडी का कहना है कि हमारे पास यह शक्ति है कि हम किसी भी अफसर को समन भेज सकते हैं, फिर वो जिला कलेक्टर ही क्यों ना हो, फिर राज्य सरकार का बैठा हुआ कोई भी अफसर क्यों ना हो। और यहीं पर जो है बहस काफी बड़ी हो गई। जरा देखिए आगे क्या कुछ कहा जा रहा है। प्रथम दृष्टया लगाए गए समन प्रतिवादी ईडी के अधिकार क्षेत्र में नहीं है और वे किसी भी गतिविधि के परिणाम स्वरूप अपराध की किसी भी आय की पहचान करने की संभावना की जांच करने का एक प्रयास है जो अब तक राज्य के अधिकारियों द्वारा पंजीकृत नहीं है। कोर्ट ने कहा है एकदम वही बात कि जिस मामले में राज्य के अधिकारियों ने अभी तक कोई केस नहीं किया, जहां अपराध का मामला अभी तक बना भी नहीं है, आपने यह मान लिया, एज्यूम कर लिया, ये मछली पकड़ने चले हैं क्या आप? ईडी को ऐसी फटकार लगी। और यहां पर कैसे ईडी ने हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया, कैसे डीएम को नोटिस भेज दिया गया। आपने अपने आप को इतना बड़ा समझ लिया है कि एक जिला के कलेक्टर को, एक जिला अधिकारी को ऐसे ही तलब कर लेंगे और बाद में मामला बनाएंगे। यहां आगे कहा गया है कि कोर्ट ने यह भी टिप्पणी की कि ईडी की अब तक की कार्रवाई मछली पकड़ने के अभियान का हिस्सा प्रतीत होता है। अदालत ने कहा, प्रतिवादी यानी ईडी ने अवैध खनन के बारे में प्रतिवादी के समक्ष प्रस्तुत की जा सकने वाली जानकारी से अपराध की संभावित आय की पहचान करने के लिए एक मछली पकड़ने का अभियान शुरू किया है। वही बात जो मैं लगातार कह रहा हूं, बस ये संभावनाओं के आधार पर ईडी की मनमानी का सिस्टम जारी है और इस सिस्टम को कोई तो तोड़े।
तमिलनाडु ने यह पहल की है और कलेक्टरों ने अपना जिगरा दिखाया है और हाइकोर्ट ने इस मामले को सही माना है। ईडी की क्लास लगाई गई है। यहां देखिए, ईडी की तरफ से जो सॉलिसिटर जनरल साहब आए थे वो एकदम से दुखी हो गए कि कैसे आप इसे फिशिंग एक्सपेडिशन कह रहे हैं, मछली पकड़ने का अभियान कैसे कह रहे हैं, मत कहिए। तो आपत्ति दर्ज की, तो आपत्ति को कोर्ट से दर्ज कर लिया गया। ठीक है, इस मामले में तीन सप्ताह बाद जब हम गुण और दोष के आधार पर सुनवाई करेंगे तो फिर हम तय करेंगे कि आप जो कह रहे हैं वो सही है या अदालत और जिलाधिकारी जो कह रहे हैं वो सही है, उसे समझना पड़ेगा। यहां पर आगे कहा गया है कि कोर्ट ने ईडी द्वारा उठाई गई आपत्तियों को भी खारिज कर दिया कि क्या तमिलनाडु सरकार के पास ईडी के समन जारी करने को चुनौती देने के लिए याचिका दायर करने का अधिकार है। यानी कि इन लोगों का यहां तक कहना था, हम तो ईडी हैं, हमें तो मोदी जी ने भेजा है, तो हम जो चाहे कर सकते हैं, राज्य सरकार हमारे काम में अड़ंगा नहीं डाल सकती, उसमें वो याचिका दायर करने के भी अधिकारी नहीं है। ये कहना है ईडी के जो वकील हैं यानी सॉलिसिटर जनरल साहब का। और सॉलिसिटर जनरल एआरएल सुंदर सेन की क्लास फिर पीठ ने लगा दी है। पीठ ने क्या जवाब दिया, जरा देखिए अपने स्क्रीन पर। पीठ ने जवाब दिया कि अगर राज्य को लगता है कि केंद्र सरकार सत्ता अपने हाथ में रखने की कोशिश कर रही है या केंद्र देश के संघीय ढांचे का उल्लंघन कर रहा है तो उसे अदालत में जाने का पूरा अधिकार है। अब समझ जाइए आप, ये जो अब तक मनमानी चल रही थी ना, उसे स्पष्ट परिभाषित कर दिया गया है कि केंद्र की मनमानी नहीं चलेगी। इसमें लिखा हुआ है, इस न्यायालय के अनुसार प्रथम दृष्टया राज्य सरकार और जिला कलेक्टरों द्वारा दायर रिट याचिकाएं सुनवाई योग्य हैं। हलफनामे में तमिलनाडु सरकार द्वारा जांच करने के प्रतिवादी प्राधिकारी ईडी के अधिकार क्षेत्र पर सवाल उठाते हुए विशिष्ट आरोप लगाए हैं। राज्य केंद्र सरकार के अधीन नहीं है, वह याचिका दायर कर सकती है क्योंकि उसकी चिंता केंद्र सरकार द्वारा सत्ता का संरक्षण है जो राज्य के प्रशासन में हस्तक्षेप करती है। उच्च न्यायालय ने ईडी के वकील को समझा दिया कि आप केंद्र के तरफ से आए तो हो, ईडी के तरफ से आए तो हो, लेकिन अगर केंद्र राज्य सरकार में हस्तक्षेप करने की कोशिश करेगी तो यह तो नहीं चलेगा। आने दीजिए नहीं कोर्ट में, हम सुनवाई करेंगे, उनका आना उचित है। आगे यहां लिखा गया है कि प्रासंगिक रूप से न्यायालय ने कहा कि समन के नोटिस के उल्लंघनों के अनुसार ईडी ने संबंधित जिला कलेक्टरों को केंद्रीय एजेंसी के समक्ष शारीरिक रूप से उपस्थित होने और जिले में रेत खनन स्थलों की एक सूची प्रस्तुत करने के लिए कहा था। अदालत ने कहा कि समन के नोटिस के अनुसार खदानों के पते और जीपीएस निर्देशांक आदि का विवरण भी ईडी के समक्ष प्रस्तुत किया जाना था। ऐसे प्रश्नों के मद्देनजर अदालत ने कहा कि ईडी की जांच अपराध की आय के संबंध में नहीं, बल्कि यह पता लगाने के लिए है कि क्या राज्य में मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित कोई अनुसूचित अपराध किया गया था।
ये तो बस वही हो गई ना कि आप तो जो जिला की प्रशासन टीम है उसका भी हक मार करके अपने हिस्से ले रहे हैं ताकि कोई केस बना ले, संभावना ढूंढ रहे हैं अपराध पता लगाने के लिए, अपराध का पता नहीं है और अपने जिलाधिकारी को नोटिस भेज दिया। आपको बता दें कि यहां पर तमिलनाडु सरकार की तरफ से या फिर आप कह लें कि जिला कलेक्टरों की तरफ से जो वकील पेश हुए थे वो धाकड़ वकील दुष्यंत दवे। दुष्यंत दवे ने जो अपने तर्क रखे हैं उससे कोर्ट सहमत भी हुआ और अपने अंतरिम आदेश में सुप्रीम कोर्ट के टिप्पणी का हवाला देते हुए इसे क्लोज किया ताकि अगले महीने फिर से सुनवाई हो सके। क्या कुछ कहा गया है, चलते चलते जरा अपने स्क्रीन पर आप देख लीजिए। इसमें लिखा गया है, मंगलवार को अपने अंतरिम आदेश में कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि धन शोधन निवारण अधिनियम पीएमएलए के तहत ईडी किसी अपराध पर तब तक मुकदमा नहीं चला सकता जब तक कि अधिनियम के तहत परिभाषित अपराध की आय मौजूद ना हो। सुप्रीम कोर्ट के अनुसार पीएमएलए के तहत तीन आवश्यक चीजें होनी चाहिए, जिनमें एक अपराध का कमीशन जो एक अनुसूचित अपराध है, अपराध की आय का सृजन और ऐसी आय का शोधन शामिल है। वर्तमान मामले में जांच अनुसूचित अपराध की पहचान करने वाली प्रतीत होती है। समन जारी करने का उद्देश्य एक अनुसूचित अपराध को उजागर करना है और फिर यह अनुमान लगाना है कि इसमें अवैध धन शामिल है, जिसे अपराध की आय के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। उच्च न्यायालय ने ईडी के समन पर रोक लगाते हुए कहा और इस मामले में आगे सुनवाई होगी। इसका मतलब यह है कि कोर्ट पूरी तरीके से यह मानता है कि ईडी ने यहां भी सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवहेलना कर दी है। इस मामले में उनके पास करने के लिए कुछ नहीं है, ढूंढने के लिए बहुत कुछ है, ढूंढते रहेंगे और इसके लिए वो राज्य सरकारों की शक्तियों का हनन करना जारी रखेंगे, जिस पर ब्रेक लगा दिया गया है। हमने पहले ही कहा था ये जिला अधिकारी हैं, वो ईडी के अफसरों की भी क्लास लगा पाने में निश्चित तौर पर सक्षम होंगे और लगा डाली है। जो तर्क रखे गए हैं उससे साफ मालूम पड़ता है कि लड़ाई और बड़ी हो सकती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।